उनके विचार, बुद्धि, मन रजोगुणी होते हैं। और बहुत से लोगों ने जो है तमोगुण से अपने शरीर को तमोगुणी भोजन दे दे के, तमोगुणी आहार, जैसा कि मैंने कहा था पिछले सत्संग में कि पांच दरवाजों से हम आहार लेते हैं, इनमें जीभ यानी स्वाद सबसे मुख्य है। इसलिए भगवान ने आहार भोजन के लिए बोला, आहारस्त्वपि सर्वस्य त्रिविधो भवति प्रियः। सतोगुणी पुरुषों को सतोगुणी आहार पसंद है, प्रिय है। मालपुए है, खीर है, दूध मलाई है, सुंदर सब्जियां हैं, दाल है, गेहूं चने की रोटी है, मक्का बाजरा की रोटी है, आम के अचार, नींबू के अचार, ये पसंद है। गन्ने का रस है, ऑरेंज जूस है, ताजा फ्रेश ग्रेप्स जूस है, सड़ा हुआ नहीं, सड़ी हुई शराब नहीं। लेकिन रजोगुणी को दूसरा हो। तो थोड़ा विस्तार से भगवान ने कहा कि अर्जुन फिर प्रश्न करेगा कि सतोगुणी आहार कैसा होता है, क्या होता है, तो भगवान ने वो दर्शाया है और उसके क्या गुण हैं, उसके करने से क्या लाभ है, वो भी भगवान ने एक ही श्लोक में ये चीज बोल दी है। सातवें सत्रहवें अध्याय के अंदर आठवां श्लोक है, देखिए। आयु सत्व बलारोग्य सुख प्रीति विवर्धना रस्या स्निग्धा स्थिरा हृदया आहारा सात्विक प्रिया। हे अर्जुन, सात्विक भोजन मन को, बुद्धि को, वीर्य को चलायमान नहीं करता, स्थिर रखता है। इसलिए ये स्थिर कहा। ये स्थिर मनुष्य को स्थिर करने के लिए, सेंट्रलाइज करने के लिए, होश में लाने के लिए, होश में रखने के लिए उपयुक्त है। चलायमान जब आप आयुर्वेद के संपर्क में जाएंगे तो मालूम चलेगा आपको फैक्ट क्या है। जैसे कोई आदमी कड़वा, तीखा, ज्यादा तीखा, मिर्ची ज्यादा, मसाले ज्यादा, या मांस या दूसरी दूसरी चीजें जानवरों का भक्षण करता है, दारू पी लेता है, चरस गांजा पी लेता है, तो मन चलायमान होता है, निश्चय होता है। भांग पीने वाले का मन कितना चलायमान हो जाता है।
चंचलम ही मने कृष्ण, पहले ही मन चंचल है, फिर तुम ऐसी ऐसी चीजें खिलाओ इस मन को जो तुम्हें चलायमान और भी कर दे। दारू पी के आदमी कितना चलायमान हो जाता है, राजा बन जाता है। अभी उसको रानियाँ चाहिए पाँव दबाने के लिए, घर का भी होश भुला देता है। पूरी पृथ्वी का सम्राट भी छोटे मोटे घर में घुसने की क्या जरूरत है, पूरी दारू चढ़ा लिए। तो ये तमोगुणी आहार है। लोग बकरे का ब्लड पीते हैं तो उनके मन कैसे स्थिर होंगे, बुद्धि कैसे स्थिर होगी, कैसे वो सत पथ पर उनका रथ रुकेगा या आगे बढ़ेगा या चलेगा? नहीं, वो तो पथ भ्रष्ट हो जाएँगे, क्योंकि उनके विचारधारा बिगड़ी हुई होगी, शुद्ध नहीं हो सकती। जो पेट में डालोगे वही तो तुरंत विचारों में प्रकट हो जाता है। कोई भक्त भगवान के मंदिर में जाकर भगवान का प्रसाद लेता है, चाहे वो हाथ पर ही लेता है या बैठकर खाता है, उसकी बुद्धि के विचार और बुद्धि और भावना कुछ अलग नजर आएगी आपको। लेकिन व्यक्ति मदिरालय में जाता है या कसिनो में जाता है जुआ खेलने, या वैश्यालय में, या सजे हुए मांसाहार की तरफ लपकता है, तो विचारधारा कुछ और होती है। ये तो बड़ी सरल सी और अनुभवी बातें हैं। उनको मांसाहार करने वाले भी, शराब पीने वाले भी जानते हैं, और शाकाहारी लोग जो शराब को छूते नहीं वो भी जानते हैं। लेकिन प्रिय किसको क्या है, ये गुणों के ऊपर आधारित है। लेकिन ये नहीं कि रजोगुण ही रजोगुण में स्थिर हो गया है तो वो रजोगुण को दबा नहीं सकता। नहीं, वो रजोगुण को दबा के सतोगुण को डेवलप कर सकता है। इसलिए शास्त्र है, मार्ग दर्शाया गया है। तमोगुणी भी सतोगुणी के स्तर पर जा सकता है। एक सदना कसाई भी भगवान के धाम को जा सकता है, लेकिन अभ्यास तो करना पड़ेगा। उस कसाई के काम को तो त्यागना पड़ेगा। सदना कसाई ने फेंक दिया था सारा मांस दुकान का, अपनी दुकान का सारा मांस फेंक दिया था, सारे छुरे चाकू गटर में डाल दिए थे, और वो तो नंगे पाँव निकल पड़ा उस भगवान को प्राप्त करने के लिए, चल दिया जगन्नाथपुरी की तरफ।
सदना कसाई की कथा सभी संतों के मुख में रहती है। क्यों? क्योंकि उन्होंने भगवान को प्राप्त किया, भगवत धाम को गए हो, हाईएस्ट श्रेणी में उनका सम्मान हुआ। तो ये ना सोचिए कि जो तमोगुणी है वो तमोगुणी में ही उनका जीवन और अगला जीवन नहीं, वो आज से ही टर्न, यू टर्न ले सकते हैं। जो साउथ दिशा को जा रही कार यू टर्न ले गई तो किधर जाएगी? नॉर्थ में जाएगी। तो नॉर्थ में हिमालय है, साउथ नीचे को है, ऐसे ही है, एग्जाम्पल दिया है। तो आप यू टर्न ले सकते हैं, यदि तमोगुण में है, रजोगुण में है तो यू टर्न लेंगे तो आप सतोगुण आपको भी प्रभावी हो जाएगा, आपके सारा कार्यक्रम चेंज हो जाएगा। साइंटिस्ट कहते हैं, विज्ञान वैज्ञानिक लोग कहते हैं कि तीन महीने कोई मांसाहारी व्यक्ति मांस को त्याग दे और शाकाहार शुरू कर दे तो तीन महीने में उसका पूरा बॉडी का सिस्टम, ब्लड और रूपरेखा और विचारधारा सब चेंज होके एकदम सतोगुणी में, शाकाहारी में स्थिर हो जाती है और वो सुखी और स्वस्थ अनुभव करने लगता है। तीन महीने का व्रत ले कोई व्यक्ति। समाज रास्ता भटक गया है तो यू टर्न लेना चाहिए। कोई जरूरी नहीं कि सारी पृथ्वी के जानवर जब तक नष्ट नहीं होंगे तब तक हम रुकेंगे ही नहीं। नहीं, ये जैसे पेड़ पौधे वन हमारे लिए, जीवन के लिए, मनुष्यों के लिए लाभकारी हैं, ऐसे ही प्रत्येक जानवर पृथ्वी के ऊपर जो भी परमात्मा ने क्रिएट किया है उनका हमको लाभ मिलता है। इस बात को वैज्ञानिक अभी तक पूरी तरह से नहीं सिद्ध कर पाए हैं, जहां जहां स्थानों पर कर सके किया है उन्होंने सिद्ध। लेकिन ये सत्य है कि यहां का बबूल जितना उपयोगी है उतना ही आम भी उपयोगी है, जितना सिंह उपयोगी है समाज के लिए उतनी गऊ भी उपयोगी है। जैसे हनी भी मधुमक्खी होती है, वैज्ञानिक कहते हैं मधुमक्खी का होना बहुत जरूरी है हमारे जीवन के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमें एलाइव रखने के लिए। ऐसे ही प्रत्येक जानवर, तुलसी का पौधा, जैसे वैज्ञानिकों ने सिद्ध किया कि जिस घर में हेल्दी एक तुलसी का पौधा होता है वहां प्लेग तक प्रवेश नहीं करता। और ये सत्य प्रूफ हुआ जब सूरत में, गुजरात में सूरत के अंदर प्लेग फैला था और बीस हजार आदमी मरे थे। मैं बंबई में था उस समय।